तो गाइस जैसे कि आपको पता है कि इंडिया में as compare to PC games mobile games का क्रेज़ बहुत ही ज़्यादा है एंड इसका एक प्रूफ, लाइव प्रूफ हमें अभी तक देखने को मिल रहा है। जैसे कि भाई पबजी मोबाइल की बात करें या हम बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया की बात करें तो बहुत ज़्यादा फेमस हुई थी as compare to PUBG. PC भी बहुत आगे निकल गई थी पबजी मोबाइल एंड एक अलग एक जोनरा बन गया था इस गेमिंग कम्युनिटी में पबजी मोबाइल का। एंड अभी मैं आज की इस वीडियो के टॉपिक रहने वाला है इसकी अपकमिंग जो पीसी गेम्स अभी आप लोग खेलते हो एंड बताऊंगा सारी पाँच सात गेम्स ऐसी है जो आप लोग खेलते हो, बहुत क्रेज से खेलते हो, इंडिया में बहुत ज़्यादा ग्रो कर रही है ये वाली गेम्स एंड वही गेम्स मोबाइल प्लेटफॉर्म पे आ सकती है या इनफैक्ट काफ़ी कुछ गेम्स की तो अनाउंसमेंट भी ऑफिशियली आ गई है कि 2022 में गेम्स लॉन्च होने वाली है मोबाइल प्लेटफॉर्म पे। बहुत ज़्यादा रिसर्च लगी है, तो मेक श्योर आप इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पे नए आए हो सब्सक्राइब कर लो और मेक श्योर इस वीडियो को श्योरली शेयर कर देना एंड नया कंटेंट आपको पसंद आएगा, I am damn sure. तो चलिए आज की इस वीडियो को बिना टाइम गए स्टार्ट करते हैं। थोड़ा इंट्रो लंबी हो जाती है, मैनेज कर लिया करो। तो भाई सबसे पहले आ, मैंने अपने फ़ोन पे सारा कुछ नोट कर लिया है कि कौन कौन सी गेम हमें देखने को मिल सकती हैं 2022 में एंड इसमें से दो तीन गेम्स ऐसी हैं जो डैम श्योर की 2022 में हमें देखने को मिलने ही वाली हैं या कह सकते हैं 2023 के फर्स्ट क्वार्टर में हमें देखने को मिलने वाली हैं। सबसे पहली जो गेम है इनफैक्ट वो ये वाली जो गेम है पीसी प्लेटफॉर्म पे बहुत ही ज़्यादा फेमस है, जिस गेम का इस गेम का नाम है डेविल मे क्राई। इनफैक्ट ये गेम चाइना में भी लॉन्च हो भी गई है, बट अभी तक इंडिया में हम अगर हम इंडिया की बात करें या एशिया की बात करें, ये गेम अभी तक लॉन्च होने में डिले होती जा रही है, बट ये गेम 2022 में कभी भी ये गेम लॉन्च हो सकती है डेविल मे क्राई। एंड आप लोगों को गेम प्ले आप स्क्रीन पे देख सकते हो, इस तरह से कुछ गेम प्ले इस गेम का पीसी पे एंड मोबाइल पे गेम प्ले आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो। मैं थोड़ा बहुत अगर मिलेगा मेरे को क्लिप्स मैं श्योरली ऐड कर दूंगा। एंड ये गेम बहुत ही ज़्यादा फेमस है एंड बहुत ही लोग अच्छे मन से खेलेंगे इस गेम को, मज़ा आने वाला है। एंड पहली गेम तो बात हो गई डेविल मे क्राई एंड जो सेकंड गेम हमें देखने को मिलने वाली है गाइस, ये मैं डैम श्योर कह रहा हूँ, अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट श्योरिटी दे रहा हूँ, ये गेम मेरी इनफैक्ट अगर अंदर की बात करूँ तो मेरी कुछ ऑफिशियल से बात हुई है बैटलफील्ड के एंड इन्होंने मेरे को भी श्योरिटी दे दी है कि बैटलफील्ड 2042 तो ठीक ठाक है इंडिया में, बट अभी बैटलफील्ड अपने हाथ या ये अपने हाथ हाथ या पैर जो भी कह सकते हैं भाई मोबाइल गेमिंग कम्युनिटी में भी बढ़ा रहा है या कह सकते हैं बैटलफील्ड की बात कर रहा हूँ मैं। और गाइस battlefield mobile बहुत ही जल्दी आ सकती है एंड इन डेवलपमेंट में ये वाली गेम और बिल्कुल I guess free to play होने वाली है। फ्री टू प्ले ऑब्वियसली होने वाली है मोबाइल पे। अगर हम पेड गेम्स की बात करें तो शायद ही चलेंगी, अगर हम डाउनलोड ही पेड कर लें तो बहुत ज़्यादा मुश्किल है चलना। एंड गाइस सही समझा आपने, battlefield mobile बहुत जल्दी आने वाली है। ऐसा कुछ नहीं है battlefield 4 mobile, battlefield 5 mobile, इसका नाम एज इट इज़ होने वाला है battlefield mobile. तो I am sure आप बताना मेरे को कमेंट्स में कि आपने बैटलफील्ड की कौन सी गेम फ्रेंचाइज की कौन सी गेम खेली है, four twenty forty two battlefield one को कौन सी गेम खेली है। पॉपुलर तो यही है ज़्यादातर इंडिया में। एंड uh, ये मैंने शॉर्ट ही दे दी कि battlefield mobile 2022 uh, में मेरे को लगता है ज़्यादातर चांसेस है कि ये गेम आ सकती है। बट हाँ, तो थोड़ा अगर कुछ टेक्निकल फॉल्ट्स रीज़न कुछ इन इनके ई ए वालों के होते हैं तो थोड़ा टाइम भी ले सकती है गेम। 2023 के फर्स्ट क्वार्टर में कह सकते हैं अपन आ सकती है। एंड बढ़ते अभी तीसरी गेम की तरफ, जो भी काफ़ी कंट्रोवर्शियल है भाई, मैं भी शॉर्ट ही नहीं ले रहा, बट हाँ मेरे को कहीं ना कहीं जब जैसे ही मैं न्यूज़ सुनता रहता हूँ मेरे को लग रहा है कि ये वाली गेम कहीं ना कहीं अर्ली डेवलपमेंट में है, अभी भी डेवलपमेंट पे ये गेम चल रही है एट ए टाइम। तो गेम का नाम है C O D Warzone, Call of Duty Warzone. आपको पता है पीसी पे बहुत ही ज़्यादा फेमस है एंड इनफैक्ट पीसी पे तो अभी रूमर्स भी आ रहे थे कि ये गेम मतलब C O D Warzone 2 इसका सीक्वल आने वाला है गेम का। बट uh, मेरे को जहाँ तक लगता है कि कॉल ऑफ ड्यूटी या इंटीग्रेट कर देंगे कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल में वॉरजोन का कुछ एक आधा मैप डाल देंगे टाइप कुछ, या कुछ इसके आ, मेरे, मेरे अकॉर्डिंग भाई करना चाहिए भाई कि मतलब एक्टिविजन का वैसे प्रॉब्लम चल रही है। प्रॉब्लम क्या कह सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट के साथ, वो जो आ, कितने बिलियन डॉलर का कुछ सीन हुआ, सेवेंटी बिलियन डॉलर पता नहीं फिफ्टी बिलियन डॉलर का कुछ, एंड इस चक्कर में देखते हैं। बाकी C O D Warzone mobile पहले आती है, सी ओ डी वॉरजोन पहले आती है, दोनों में से देखते हैं क्या पहले आ सकता है। बाकी आ, <laughs> यही है सीन की 2022 में अगर ये गेम आ जाए तो भाई दी बेस्ट होने वाला है। एंड apex legends mobile हो गया and PUBG battle mobile India हो गया या पबजी मोबाइल हो गया, इनको काफ़ी अच्छी टक्कर देने वाली है ये वाली गेम। क्योंकि मैंने इसके मेरे को एक शॉर्टली बताना कमेंट से, मेरे को डिस्कॉर्ड में किसी ने बताया था कि C O D Warzone mobile के सी ओ डी वॉरजोन जैसी एक मोबाइल पे ऑलरेडी एक गेम है, सेम वही वैसे बंदा मरता है, सेम वैसे ही हमें पॉइंट्स मिलते हैं, सेम वैसे ही हमने लूट करनी होती है, सेम सारा कुछ वही मैकेनिक्स टाइप है ना कुछ। एंड गाइज अगली पर्सनली मेरे को सबसे ज़्यादा गाइज जितनी भी लिस्ट में गेम्स है सबसे ज़्यादा वे, वे, जो वेट है भाई दो गेम्स की है, वो है पहली है valorant mobile एंड सेकंड है apex legends mobile. तो valorant mobile की अगर हम बात करें तो 2021 के स्टार्टिंग में रायट गेम जापान, मैंने वीडियो डेडिकेट करके डाली थी, अगर आपने देखी हो पुराने सब्सक्राइबर हो तो, रायट गेम्स जापान के ट्विटर हैंडल से एक ट्वीट किया गया था कि Valorant mobile is in development, we will launch this game ASAP as soon as possible. तो उसके बाद कोई न्यूज़ नहीं आई, बट हाँ ये गेम जैसे valorant mobile के क्लोन बनते जा रहे हैं, अभी पिछले कुछ टाइम में प्रोजेक्ट टाइम करके नेट ईज ने क्लोन बनाया था इसका, जिसको सू कर दिया था बाद में बाद में रायोट गेम्स ने। एंड उसके बाद अभी रिसेंटली एक और इसका क्लोन आया, अगर आपको पता है तो श्योरली नाम मेरे को कमेंट में बताना, हाइपर करके कुछ है, हाइपर उसका पूरा नाम मेरे को कमेंट्स में श्योरली बताना। उस तरह से जैसे कि क्लोन बन रहे हैं valorant mobile की पॉपुलैरिटी को देखते हुए, एंड इंडिया में काफ़ी लोग पबजी मोबाइल वाली ऑडियंस भी valorant mobile को खेलना चाहती है, क्योंकि उनके, उनके पास पीसी नहीं है इतना स्ट्रॉन्ग, इसलिए वो खेलना चाहती है अपने वैलोरेंट को अपने मोबाइल डिवाइसेस पे। तो रिक्वेस्ट टू रायोट, अगर कोई देख रहा है तो जल्दी लाओ यार वैलोरेंट को इंडिया, मतलब पूरे वर्ल्ड वाइड रिलीज़ करो, खेलने में मज़ा आएगा ना। एंड जो अगली गेम हमें देखने को मिलेगी गाइस, इनफैक्ट ये गेम ऑफिशियली रिलीज़ हो गई है, इसका close beta alpha beta testing चल रही है। अल्फा बीटा टेस्टिंग क्या मैं बोल रहा हूँ, मतलब इसकी बीटा टेस्टिंग अभी चल रही है। गेम का नाम है apex legends mobile. तो ये गेम भी बहुत ज़्यादा एज यूजुअल जैसे पीसी पे बहुत ज़्यादा ऑप्टिमाइज मानी जाती है ये वाली गेम, वैसे मैंने खेली है इसको पर्सनली, इसका बीटा टेस्टिंग वर्जन तो बहुत ही ज़्यादा ऑप्टिमाइज्ड है, बट पता नहीं इसको लॉन्च करने में डिले क्यों हो रहा है। बट ये इसका मैंने अगर गूगल पे सर्च किया था ना तो मेरे को मार्च 2022 के आसपास ये गेम देखने को मिल रही थी कि रिलीज़ हो सकती है ये वाली गेम ऑफिशियली फॉर ऑल। तो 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 अगली जो गेम है गाइज, ये थोड़ी कंट्रोवर्शियल टॉपिक है। अगला जो गेम का नाम है वो है रॉकस्टार की गेम्स, जो है आपको पता है कि रॉकस्टार की सैन एंड्रियास, वाइस सिटी वगैरह गेम्स जो है अपने मोबाइल डिवाइसेस पे, एंड्रॉइड और आईओएस डिवाइसेस पे ऑलरेडी अवेलेबल हैं ऑफिशियली गूगल प्ले स्टोर वगैरह पे, है ना। तो अभी जीटीए ट्रिलॉजी आई थी तो काफ़ी फ्लॉप सी गई है ना, आपको पता है काफ़ी बग्स एंड ग्लिचेस थे एंड काफ़ी मज़ा भी नहीं आया था ऑडियंस को खेलने में, मेरे को खुद पर्सनली ठीक ठाक लगी है ना। तो जी टी ए ट्रिलॉजी बहुत जल्दी हो सकता है, जैसे अभी आपको पता है जिंगा और रॉकस्टार गेम्स या टेक टू इंटरैक्टिव का जो डील हुई है 12.7 बिलियन डॉलर की, अगर आपने वो वीडियो डेडिकेटेड मेरी देखी थी जी टी ए वाली, तो उसके अकॉर्डिंग मेरे को लग रहा है कि ये ट्रिलॉजी, जी टी ए ट्रिलॉजी भी बहुत जल्दी मोबाइल डिवाइसेस पे आ सकती है। और साथ ही साथ gta 6 के रिलीज से पहले पहले सॉरी अपनी gta 5 हो सकता है कहीं ना कहीं शायद क्लाउड गेमिंग का सहारा लेके या कैसे भी करके मोबाइल डिवाइसेस पे रिलीज़ हो सकती है, जैसे कि जिंगा के साथ डील वगैरह कुछ हुआ है। वैसे मोबाइल अपना क्या कहते हैं उसको क्लाउड गेमिंग का सहारा लेके तो अभी भी चल रही है एक्सबॉक्स गेम पास के जरिए gta 5 mobile पर मैंने वीडियो भी डाली थी इस पर। बाकी आप बताओ यार <laughs> कि मेरे को gta 5 और rdr 2 का मैं शॉर्ट ही नहीं लेता कि आरडीआर जैसी गेम्स मोबाइल डिवाइसेस पे आएंगी या नहीं, बट हाँ जी टी ए ट्रिलॉजी श्योरली आ सकती है मोबाइल डिवाइसेस पे। बाकी आप बताओ इन जो मैंने अभी आपको apex legends बताया, बैटलफील्ड बताया एंड साथ ही साथ डेविल मे क्राई बताया, cod warzone बताया, valorant mobile बताया एंड जो भी अभी गेम्स आपको बताया, इनमें से कौन सी गेम का सबसे ज़्यादा आप इंतजार करो? अगर मैं पर्सनली अगर बात करूँ तो valorant mobile का बहुत ज़्यादा मैं वेट कर रहा हूँ, बहुत जल्दी आ जाए मोबाइल डिवाइसेस पे तो बहुत ज़्यादा बढ़िया है। एंड अभी just cause mobile I guess release हो गई है, एक और गेम थी, बट मैंने अगर गूगल पे सर्च किया जस्ट कॉज बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर फ्रेंचाइज है, अगर आपने खेली हो तो बता रहा मेरे को कमेंट्स में। एंड इंडिया में अवेलेबल मेरे को नहीं दिखा रहा, this game is not available for your country, इस तरह से कुछ लिखा हुआ है। आप बताना कि आपने just cause mobile खेली है नहीं, मैं अपने इसमें ऐप स्टोर में जाके सर्च कर लेता हूँ जस्ट कॉज, पता नहीं अगर आती है या नहीं इसमें just cause mobile, तो just cause mobile नहीं आ रही इसमें। बाकी आप बताना इनमें से कौन सी आपको गेम अच्छी लगी एंड बताना कैसी नया <laughs> कंटेंट लगा। थोड़ा ऐसी इन फ्यूचर फ्री गेम्स तो कंटिन्यू मैं रखूंगा एंड ये भी कंटेंट इस तरह का कंटेंट कंटिन्यू रखूंगा। बट यार भाई दिक्कत ये है कि मैं वॉइस ओवर नहीं कर पाता, पता नहीं क्या दिक्कत है, कैमरा को फेस करने की आदत हो गई है, 4-5 सालों से लगातार कर रहा हूँ मैं कैमरा फेस, तो जैसे भी हो पाऊँगा आपको कंटेंट मिलता रहेगा कंटिन्यूस। एंड आज शुरुआत हो गई है, फर्स्ट ऑफ फेब को मैं वीडियो डाल रहा हूँ। तो यार यही था आज की इस वीडियो में। I hope you like this video. Last में गाइस सपोर्ट करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए एंड लाइक करते रहिए मेरे चैनल की सारी वीडियोस को। Bye bye guys, good bye, good morning, good evening, लगा लो अपने आप। Bye bye guys.